तो दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं अगर मेजाट्रॉल जो कि मजाक मशीन है मेरे पास, उसमें आ रहा था एटीसी ड्राइवर अलार्म। तो दोस्तों एटीसी मतलब ऑटोमेटिक टूल चेंजर, ऐसी आपकी कोई सी भी एक्सिस जैसे कि पैलेट चेंजर या कोई अन्य एक्सिस पे भी इस तरीके का अलार्म आ सकता है। तो उसके लिए देखिए दोस्तों, हमें क्या करना है, हमें MRJ2 खोलना है। आपको अगर MRJ2 नहीं खोलना आता तो मैंने और भी कोई वीडियो बनाई हुई है जिसमें आप देख सकते हैं। तो ये मैंने MRJ2 की स्क्रीन खोल ली। यहाँ पे आपको उस पर्टिकुलर एक्सेस को सिलेक्ट करना है। जैसे कि एटीसी का अलार्म आ रहा था तो एटीसी को मैंने सेलेक्ट कर लिया। फिर टेस्ट ऑपरेशन है, यहाँ पे टेस्ट ऑपरेशन में आपको जाके और यहाँ पे ओके का बटन दबा देना है। यहाँ पे आपको जाना है अलार्म में। अगर यहाँ पे आप ऊपर देखेंगे तो ऊपर फाइल, सेटअप, मॉनिटर, अलार्म आपको दिखेगा। तो अलार्म पे जाके अलार्म डिस्प्ले में आपने देखना है कि आपका एग्जैक्टली अलार्म है क्या। तो यहाँ पे दिख रहा है देखिए voltage drop for ABS counter memory, मतलब कि जो मेमोरी सेव करने के लिए यहाँ पे वोल्टेज होनी चाहिए बैटरी की, वो बैटरी की वोल्टेज इतनी नहीं है, जिस वजह से हमारा रेफरेंस उड़ चुका है। और यहाँ पे आपको दिखेगा कि रेफरेंस जो है कंप्लीट नहीं है, कंप्लीट की जगह इलीगलिटी आ रहा है। यहाँ पे दिख रहा होगा आपको। तो आपको क्या जाना है, यहाँ पे बैटरी रिप्लेस करनी पड़ेगी। यहाँ पे देखिए दो ड्राइव लगी हुई थी मेरे पास जो कि एटीसी और मैगजीन की थी। तो मुझे एटीसी वाली जो आ, मेरी ड्राइव है, MRJ2 drive है ये, तो इसमें हमें बैटरी चेंज करनी है। बैटरी चेंज करने के लिए आपको फ्रंट कवर यहाँ पे इजीली रिमूव हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं बैटरी है, बैटरी को आप normally on condition, machine on condition में ही चेंज करना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने बैटरी आराम से निकाल ली है। उसके बाद देखिए कनेक्टर है, कनेक्टर को आपको ईजिली यहाँ पे रिमूव कर सकते हैं। तो टू पिन कनेक्टर यहाँ पे होता है, तो यहाँ पे आ, मैंने निकाल लिया है। उसके बाद देखिए नई बैटरी, उसको उतनी ही आसानी से यहाँ पे रिप्लेस कर सकते हैं। यहाँ पे कई बार बैटरी आपको देखना है कि बैटरी आप ओरिजिनल यूज़ करें। कई बार क्या होता है कि जैसे मित्सुबिशी मेक में ही आपको सब कुछ सेम लग के भी वो बैटरी कभी-कभी लोकल आ जाती है, जिसकी वजह से आपका जो रेफरेंस है वो बहुत ही जल्दी मशीन में उड़ने लगता है, जिसकी वजह से बार-बार आपके ब्रेकडाउन आते हैं। तो आपको ओरिजिनल सप्लायर से ही बैटरी यहाँ पे मंगानी चाहिए। तो यहाँ पे देखिए बैटरी हमने इस तरीके से कनेक्ट कर दी है और कनेक्ट करने के बाद हम बैटरी को आराम से इसके केस में लगा लगा के आप इसको कवर को लगा सकते हैं। तो बैटरी चेंज करने के बाद देखिए यहाँ पे आपको ऑन ऑफ करनी है मशीन। ऑन ऑफ करने के बाद आपको दोबारा से यहाँ पे जाना है और यहाँ पे आपको देखिए रेफरेंस करने के लिए एब्सोल्यूट पोजीशन इनिशियल सेट आपको करनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी अलार्म में ये अलार्म दिखाएगा। अलार्म जब तक दिखाएगा दोस्तों जब तक ये रेफरेंस हो ना जाए, तो आपको अलार्म रीसेट करने के बाद भी अलार्म आता रहेगा। तो आपको यहाँ पे अभी रेफरेंस बनाना है। रेफरेंस बनाने के लिए पूरा प्रोसीजर ऑलरेडी मैंने दूसरी वीडियो में दिया हुआ है। तो यहाँ पे नॉर्मली आपको एब्सोल्यूट पोजीशन इनिशियल सेट जो है वहाँ पे क्लिक करना है रेफरेंस बनाने के लिए और ओरिजिन सेट करना है। ओरिजिन सेट करते ही यहाँ पे ओरिजिन रिट्रैक्ट का देखिए इनिशियल सेट स्टेट में ओरिजिन रिट्रैक्ट का ऑप्शन आ चुका है।
तो आपको बस सीधी सी बात है, यहाँ पे कुछ नहीं करना है। आपको अगर एटीसी आपका रोटेशन के लिए किस समय फ्री रहेगी, आपको वो सारी कंडीशंस सारी कंडीशंस फुलफिल करनी है और सिंपल से दोबारा से MRJ2 में जाके आप जॉग या स्टेप मोड में आप उसको रोटेट कर सकते हैं। रोटेट करने के बाद वो ऑटोमेटिकली वहाँ पे एज वैल्यू कुछ दिखाएगा और मशीन एज वैल्यू के बाद आप उसको ऑन ऑफ करके ज़ीरो पे लेके आप का जो अलार्म है वो अलार्म चला जाएगा और आप अच्छे से मशीन को दोबारा से रन कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे एक और नए टेक्निकल टॉपिक के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। पढ़ेगा इंडिया तभी तो स्किल बनेगा इंडिया।